नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Aur_Study पे। जी दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम ब्याज निकालना सीखेंगे। ब्याज जिसको इंग्लिश में कहते हैं interest, यानी हम इस वीडियो के माध्यम से interest निकालना सीखेंगे, जो कि बहुत ही ज़रूरी टॉपिक है। अगर सिर्फ आप यह क्वेश्चन सॉल्व कर लेते हैं ना, तो ब्याज निकालने के जितने भी क्वेश्चन होंगे, जो भी मैं तरीका बताऊंगा उस तरीका को यूज करके ब्याज निकालने के जितने भी क्वेश्चन होंगे, आप सभी क्वेश्चन एकदम लगातार सॉल्व करते जाएंगे। तो इस वीडियो को अंत तक देख लीजिए और ब्याज निकालना अच्छे तरीका से सीख लीजिए। तो चलिए वीडियो करते हैं स्टार्ट। हमारा क्वेश्चन क्या है, सबसे पहले क्वेश्चन को केयरफुली पढ़ते हैं। तो हमारा क्वेश्चन यहाँ पर देख सकते हैं, बयालीस हज़ार रुपये का तीन प्रतिशत की वार्षिक ब्याज की दर से चार वर्षों का ब्याज निकालें। दोस्तों क्वेश्चन को आपको सबसे पहले ध्यान से समझना है और अपने भाषा में समझ लेना है ताकि आपको अच्छी तरीका से समझ में आए। देखिए क्वेश्चन कह रहा है कि मान लीजिए कि बयालीस हज़ार रुपये है और ये बयालीस हज़ार रुपये हम कर्जा लिए हैं, क्योंकि हमारे पास पैसा नहीं है। हमने क्या किया, बयालीस हज़ार रुपये कर्जा लिया है और जो जिस व्यक्ति से बयालीस हज़ार रुपये कर्जा लिया है उस व्यक्ति ने कहा है कि इस बयालीस हज़ार रुपये का आपको वार्षिक ब्याज लगेगा। वार्षिक, वार्षिक मतलब समझ रहे हैं ना, सालाना ब्याज, यानी हर एक साल के बाद आपको ब्याज देना होगा। तो कितना परसेंट ब्याज लगेगा, तो उस व्यक्ति ने कहा कि आपको तीन परसेंट, जो भी मैंने रकम दिया है इसका तीन परसेंट आपको हर वर्ष ब्याज देना होगा। तो चार वर्षों के बाद हम पैसा लौटा रहे हैं, तो चार वर्षों में कितना ब्याज होगा और टोटल कितना अमाउंट हमको पे, पे करना होगा, यह हमको ज्ञात करना है। टोटल कितना अमाउंट, यानी चार वर्षों का तो सिर्फ ब्याज निकलेगा ना, और ब्याज के साथ हमने जो कर्जा लिया ये भी तो हमारा है ना, यानी मूलधन प्लस ब्याज जो टोटल होगा वह कितना होगा, यहाँ पर हम निकालना भी सीखेंगे। तो चलिए वीडियो करते हैं स्टार्ट। हमारा क्वेश्चन जो था हमने पढ़ लिया। अब देखिए यहाँ पर लिखेंगे सॉल्यूशन, सॉल्यूशन हमने लिख लिया। अब देखिए जो भी हमने शुरुआत में रकम लिया इसको बोलते हैं मूलधन, ये है मूलधन, तो हम यहाँ पर लिखेंगे मूलधन। क्या लिखेंगे, मूलधन। मूलधन हमारा कितना है, तो मूलधन हमारा बयालीस हज़ार रुपये है, तो हम यहाँ पर बयालीस हज़ार रुपये यहाँ पर लिखेंगे। उसके बाद क्या है, तो तीन परसेंट की वार्षिक ब्याज की दर, यानी दर कितना है, तो दर है तीन परसेंट, तो हम यहाँ पर लिखेंगे दर बराबर कितना है, तीन परसेंट। उसके बाद क्या है, चार वर्षों, यानी वर्ष महीना जो भी होता है उसको क्या बोलते हैं, समय, यानी समय कितने दिन का है, तो समय बराबर चार वर्ष है।
चार वर्ष है ना। अब देखिए हमको मूलधन पता हो गया, दर पता हो गया, समय पता हो गया, तो इन तीनों को मिलाकर एक फार्मूला बनता है और उसी फार्मूला से ब्याज निकलता है। तो फार्मूला क्या है वह जान लेते हैं। तो ये होता है हमारा फार्मूला साधारण ब्याज या सिर्फ ब्याज बराबर मूलधन गुने समय गुने दर और डिवाइडेड बाई सौ। ये होता है फार्मूला, आपको फार्मूला याद कर लेना है। अब देखिए हमारा मूलधन कितना है, तो मूलधन हमारा है बयालीस हज़ार। तो जहाँ पर मूलधन है वहाँ पर हम क्या लिखेंगे, बयालीस हज़ार लिखेंगे। गुना है गुना लिखेंगे। समय, समय कितना है, तो समय हमारा चार वर्ष का है तो हम यहाँ पर चार लिखेंगे। उसके बाद दर, दर कितना है, तो दर हमारा तीन परसेंट का है तो हम इसमें का तीन लिखेंगे। उसके बाद फार्मूला में डिवाइडेड बाई सौ है तो हम यहाँ पर भी डिवाइडेड बाई सौ कर देंगे। अब देखिए सिंपल सा आपको इसको सॉल्व कर लेना है। यहाँ पर देखिए नीचे ऊपर करता है तो नीचे में दो जीरो से ऊपर में दो जीरो कैंसिल हो जाएगा। अब यहाँ पर बचा है क्या, तो यहाँ पर आपका चार सौ बीस बच गया है। उसके बाद गुने में चार गुने तीन है तो चार के गुना करेंगे तीन में तो चार तिहाई के बारह हो जाएगा। अब इन दोनों का गुना कर लीजिए, देखिए बारह गुना करेंगे जीरो में तो आपका जीरो होगा, बारह गुना करेंगे दो में तो बारह दूनी के चौबीस, चौबीस का चार हारसिन दो हो गया। और फिर बारह गुना करेंगे चार में तो बारह चौके अड़तालीस और दो हारसिन है तो अड़तालीस और दो यहाँ पे पचास हो जाएगा। यानी पाँच हज़ार चालीस रुपये ये हमारा क्या निकल कर आ गया, साधारण ब्याज, जिसको बोलते हैं इंग्लिश में simple interest और शॉर्ट में लिखते हैं एस आई. यानी simple interest का वैल्यू हमारा कितना आ गया, पाँच हज़ार चालीस रुपये। यानी कहने का मतलब है कि अगर हमने बयालीस हज़ार रुपये मूलधन लिया है यानी कर्जा लिया है, तीन परसेंट की दर है, तो चार वर्षों में कितना रुपये ब्याज निकल कर आएगा, तो आपका पाँच हज़ार चालीस रुपये ब्याज निकल कर आएगा। ये सिर्फ क्या है, ब्याज है। अब हम, अब हमारे मन में यह सवाल उठती है कि ये तो हमारा ब्याज निकल गया, अब हमको चार वर्षों के बाद उस पैसा को लौटाना है तो कितना रुपये लौटाएंगे, तो जो भी हमने शुरुआत में मूलधन लिया है ना उसको और इस ब्याज को दोनों को जोड़ेंगे, जिसको बोलते हैं मिश्रधन, और उसी मिश्रधन को हम लौटाएंगे। तो यहाँ पर देखिए हमारा मूलधन कितना आया था, तो मूलधन जो हमने शुरुआत में कर्जा लिया था बयालीस हज़ार रुपये प्लस हमारा ब्याज यानी simple interest का वैल्यू कितना आया था, तो वो आया था पाँच हज़ार चालीस रुपये। आप वीडियो को पीछे करके देख सकते हैं। अब इन दोनों को सिर्फ जोड़ देना है, तो देखिए जीरो में जीरो जोड़ेंगे तो आपका जीरो आएगा, चार में जीरो जोड़ेंगे तो आपका चार आएगा, जीरो में ये वाला जीरो जोड़ेंगे तो आपका जीरो आएगा, पाँच में ये वाला दो जोड़ेंगे तो आपका सात आएगा, और ये वाला चार में कुछ नहीं जोड़ेंगे तो चार उतर जाएगा। यानी कहने का मतलब है कि सैंतालीस हज़ार चालीस रुपये आपका शुद्ध का पैसों का हिसाब यानी टोटल हिसाब, जिसको यहाँ पर मैथिली भाषा में मिश्रधन बोलते हैं, यानी मूलधन हो गया प्लस ब्याज हो गया, दोनों को ऐड किया तो आपका सैंतालीस हज़ार चालीस रुपये यहाँ पर आ चुका है।
यानी आपको फाइनल पैसे का हिसाब करना है, एक भी रुपया ना रखना है और ना ही एक रुपया बेसी देना है। आपको सैंतालीस हज़ार चालीस रुपये दे देना है और आपको ब्याज से जो भी आपने मूलधन लिया है उसे छुटकारा पा लेना है। तो I hope कि इस वीडियो के माध्यम से आपको काफ़ी कुछ अच्छा इन्फॉर्मेशन मिला होगा और बहुत ही अच्छे तरीका से आपको समझ में आ गया होगा। तो वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। चैनल पर हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करके ऑल सेलेक्ट भी कर लीजिएगा। उससे क्या होगा कि हमारे नए वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा और आपकी जो तैयारी है ना हमेशा चलती रहेगी। तो चलिए मिलते हैं आपसे किसी और नेक्स्ट वीडियो में किसी नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, धन्यवाद।